नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का government education में। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो भी द्विघाती समीकरण होते हैं उनसे जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं, किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो यहाँ पर मैं कराने वाला हूँ। ओके, तो इसी टाइप के जो है आपसे MP Jail prahari में एग्जाम में जो है वो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो देखिए इस तरीके से हमें सॉल्व करना है ऐसे क्वेश्चनों को। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस समीकरण के दो विभिन्न भिन्न वास्तविक मूल हैं। ठीक है, तो दो भिन्न वास्तविक मूल हैं, तो इसकी एक कंडीशन होती है वो फुलफिल हो रही है तो वही जो है समीकरण हमारा जो है वो सेटिस्फाई करेगा। जैसे कि बात की जाए, अगर आपसे पूछा जाए कि दो भिन्न वास्तविक मूल किसके होंगे, तो इसकी जो कंडीशन होती है तो डी इक्वल टू बराबर होता है B square minus four A C. अब फोर ए सी, अब इसकी वैल्यू जो है वो कितनी होना चाहिए, जीरो से बड़ी होनी चाहिए। B square minus four A C एक बड़ी होनी चाहिए जीरो से। अगर हमारी ये जो कंडीशन फुलफिल कर गई इन इक्वेशन में से दी हुई है, तो हमारा वही इक्वेशन जो होगा वो होगा दो वास्तविक भिन्न जिसके जो है वो रियल रूट रहेंगे। ओके, तो अब हम सीधा सीधा देखिए ये फॉर्मूला कैसे आया आपको पता होना चाहिए, A square plus B X plus C equal to zero. ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला जो है quadratic equation का जो है वो स्टैंडर्ड जो है इक्वेशन रहता है। अब इसमें B square minus four A C यानी बी की वैल्यू जो मिडल वाली रहेगी फोर इंटू ए और ये सी रहेगा। तो यही हम करने वाले हैं अब। तो मैं यहाँ पर सीधा डायरेक्ट करने वाला हूँ। तो हमें जो है B square minus four A C equal to zero दिया हुआ, जीरो के बराबर जो है वो जीरो से बड़ा करना है, बराबर नहीं करना है, जीरो से बड़ा करना है। तो देखिए हम पहला इक्वेशन है, अगर मैं पहले इक्वेशन की यहाँ पर बी की वैल्यू कितनी दी है, माइनस के थ्री रूट टू, तो ये इसका स्क्वायर होगा वो स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू यहाँ पर दी हुई है दो इंटू सी की वैल्यू दी है nine by four, nine by four. ठीक है, तो यहाँ से देखिए ये बड़ा होना चाहिए जीरो से, अगर ये बड़ा है जीरो से तो हमारा जो है वो ये ऑप्शन हो जाएगा सही। पर देखिए यहाँ पर देखते हैं इसको सॉल्व करके पूरा, तो यहाँ से देखिए नौ तो तीन तरफ नौ और ये रूट से दो जाएगा, दो बाहर आ जाएगा तो नौ दूनी अठारह, तो ये हो गया माइनस, तो फोर से फोर यहाँ पे कटेगा और नौ दूनी अठारह, तो अठारह ये हो गया, और ये जीरो से बड़ा होना चाहिए, तो ये तो जीरो हो गया, अठारह माइनस अठारह यानी जीरो, तो जीरो का भी जीरो से बड़ा हो सकता है क्या, नहीं हो सकता, तो ये पहला इक्वेशन हमारा गलत हो जाएगा। अब नेक्स्ट इक्वेशन देखते हैं। देखिए X square plus X minus five equal to दिया हुआ है, तो बी की यहाँ पर देखिए वैल्यू कितनी दी हुई है, वन दी हुई है, तो एक का स्क्वायर एक हो जाएगा, माइनस फोर ए की वैल्यू यहाँ पर दी है वन दी हुई है और minus five equal to zero. अब देखते हैं यहाँ पर वन माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यहाँ पर, और ये कितना हो जाएगा चार पंजा बीस इक्वल, और ये जीरो से बड़ा होना चाहिए, तो यहाँ से देखिए इक्कीस हो गया। अब जाहिर सी बात है इक्कीस जो है वो किससे, जीरो से बड़ा है, तो बस यही हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको निकालना है, तो ये हमारा कंडीशन जो है फुलफिल कर जाएगी। बाकी और ऑप्शन जो आप चेक करोगे तो वो जो है वो जीरो से बड़े नहीं आएंगे। देखिए मैं एक बार और चेक कर, तीसरा ऑप्शन चेक करके बता देता हूँ। तो बी की वैल्यू यहाँ पर नाइन हो जाएगी, थ्री का स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू वन है, सी कितना है टू रूट टू, एक जीरो से बड़ी होनी चाहिए। तो देखिए नौ ये है, चार दूना आठ रूट टू और ये जीरो से बड़ी होनी चाहिए। अब देखिए ये नौ है, अब देखिए रूट टू की वैल्यू कितनी होती है, वन पॉइंट फोर के कुछ करीबन होती है। अब यहाँ पे आप रखोगे ना आठ छः को बत्तीस और आठ वहाँ से लगा तीन, और आठ और तीन ग्यारह, तो ये बड़ी हो रही है। तो नौ में से जब आप ग्यारह माइनस करोगे तो जाहिर सी बात है वो जो है वो माइनस की वैल्यू आ जाएगी, और माइनस की वैल्यू जो है वो कभी भी जीरो से बड़ी नहीं होती, तो ये भी कंडीशन जो है वो फुलफिल नहीं होगी। तो ये की ऑप्शन होगा जैसे कि हमारा बी ऑप्शन होगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये वाला क्वेश्चन है, तो इसमें क्या बोला गया है कि हमें द्विघाती समीकरण दिया हुआ है और यहाँ पर हमें जो है स्टेटमेंट दी हुई है कि दो भिन्न वास्तविक मूल हैं, दो बराबर वास्तविक मूल हैं, कोई वास्तविक मूल नहीं है और दो से अधिक वास्तविक मूल है। तो देखिए फोर्थ ऑप्शन तो हमारा गलत ही हो जाएगा, क्योंकि कभी भी quadratic equation से दो से अधिक मूल तो निकल ही नहीं सकते, दो ही निकलते हैं, तो ये तो हमारा गया ऑप्शन। अब बचे तीन। अब इन तीनों की आपको कंडीशन पता होना चाहिए कि किस तरीके से होना चाहिए। जैसे कि मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया था कि B square minus four A C और ये बड़ा होना चाहिए जीरो से, तो क्या होगा वो रियल रूट्स रहेंगे। ओके, दो जो है वो रियल रूट्स रहेंगे, यानी पहली कंडीशन जो दी हुई है अगर ये वाली फुलफिल हो जाती है तो हमारा आंसर जो है वो पहला हो जाएगा। लेकिन अगर ये वाली नहीं होती, अगर वास्तविक मूल कहते हैं तो वास्तविक मूल में क्या होता है, B square minus four A C equal to zero के बराबर होना चाहिए। अगर रियल रूट नहीं है, मतलब ये दूसरी वाले की कंडीशन हो गई, ये पहली वाले की हो गई, और तीसरी वाले की क्या होगी, तो मैं इधर लिख देता हूँ। तो ये तीनों कंडीशन हमें फुलफिल करानी है, अगर इनमें से कोई भी हमारी जो है वो मैच कर जाती है तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए ये वाली क्या होगी, तीसरी वाली, तो ये हो जाएगी B square minus four A C, इससे जो है वो छोटा होना चाहिए, जीरो से छोटा होना चाहिए, यानी इसकी वैल्यू जो है वो माइनस से छोटी हो गई, जीरो से छोटी होगी मतलब माइनस में आ गई, तो हमारे जो है वो कोई भी वास्तविक मूल नहीं होंगे। और अगर अब जीरो से बड़ी आ गई तो दो वास्तविक मूल होंगे, और जीरो के बराबर आ गई तो हमारे जो है वो दो बराबर वास्तविक मूल होंगे। ठीक है, तो देखिए पहले ही हम कंडीशन देखते हैं, तो क्या हो जाएगी यहाँ पर देखिए बी की वैल्यू कितनी दी हुई है, रूट फाइव दी हुई है, इसका स्क्वायर करना है, माइनस फोर ए की वैल्यू थ्री दी हुई है, इंटू सी की वैल्यू वन दी हुई है, और जीरो से जो है वो बड़ी होती है। तो देखिए पाँच माइनस बारह, तो ये देखिए यहाँ पर अब ये है, ये माइनस की वैल्यू आ रही है, ठीक है, माइनस की वैल्यू आ रही है, तो ये हमारा जो है वो पहला ऑप्शन नहीं होने वाला। तो ये दो जो भिन्न वास्तविक मूल है ये गलत है। अब हम नेक्स्ट कंडीशन पुल करते हैं, तो B square minus four A C जो है वो बराबर होना चाहिए जीरो के। तो ये देखिए अब इसकी तो हम जो है वैल्यू निकाल ही चुके हैं पहली बात, तो बार बार करने की ज़रूरत नहीं है इसको, ठीक है। तो ये पाँच minus four into three into one, तो यहाँ से देखिए माइनस के बारह आ रहा है। अब माइनस का बारह आ रहा है तो मैंने बताया था कि ये क्या है, जीरो से छोटा है, तो इसकी क्या होना चाहिए, कोई भी वास्तविक मूल नहीं है। ओके, तो इसमें जो कंडीशन जो हमारी होना चाहिए इसके कोई भी वास्तविक मूल नहीं है, तो ये थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। तो बाकी आपको और चेक करने की ज़रूरत ही नहीं थी क्योंकि माइनस की हमारी वैल्यू आ रही है जो कि जीरो से छोटी है, तो इसके कोई भी वास्तविक मूल नहीं होंगे। अगर जीरो के बराबर आ जाती तो दो वास्तविक मूल होते, अगर जीरो से बड़ी आ जाती तो दो भिन्न वास्तविक मूल होते। तो ये तीनों कंडीशन आपको याद रखना है, कोई भी कंडीशन आपको दे सकते हैं और पूछ सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये वाला क्वेश्चन है, तो ये तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से है, चलिए इसको कर लेते हैं, कोई नहीं। देखिए इसमें क्या बोला गया है कि एक वृत्त के व्यास का एक सिरा दिया हुआ है, उसके निर्देशांक दिए हुए हैं चार कॉमा छः और उसके केंद्र के निर्देशांक दिए हुए हैं पाँच कॉमा सात। तो हमें दूसरे सिरे के जो है वो निर्देशांक निकालना है। ये कोई वृत्त है, अब इसके निर्देशांक हमें दे दिए हुए हैं कितने, चार कॉमा छः, यहाँ बीच में है, ठीक है। अब बीच वाले के जो हमें केंद्र के निर्देशांक यानी जो वृत्त का केंद्र है उसके निर्देशांक दे दिए हैं पाँच कॉमा सात और यहाँ के हमें जो है वो निकालना है, तो ए बी सी, सी के निकालना है। अब देखिए आप खुद सोचिए यहाँ पर ये जो है इसकी और इसकी बराबर लेंथ होगी, यानी इन दोनों की जो है वो बीच के जो हमने पॉइंट निकाले हैं वो कैसे निकाले, मैं इसको एक्स मान लेता हूँ, इसको वाई मान लेता हूँ, यानी इसके बीच के पॉइंट हम कैसे निकालते हैं, x plus four upon two निकालते हैं, इसी तरीके से करते हैं। तो ये किसके बराबर होना चाहिए, पाँच के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ से देखिए एक्स की वैल्यू यहाँ से कितनी निकलेगी, पाँच दूना दस, दस में से चार जाएंगे तो छः बचेंगे, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू हमारी छः आ गई। इसी तरीके से हम वाई की वैल्यू निकालेंगे, यानी वाई प्लस ये वाला छः जोड़ना पड़ेगा, y plus six upon two equal to किसके बराबर, छः के बराबर करना पड़ेगा। तो ये कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह, और बारह में से जो है वो छः जाएंगे, बारह में से छः जाएंगे तो छः बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो कुछ अच्छा ये सात के बराबर करना रहेगा, ये सात दी हुई है, मैंने यहाँ पर छः कर दिया था, तो देखिए यहाँ पर ये सात दिया हुआ है, तो ये कितना six plus y upon two equal to seven के बराबर, तो ये चौदह हो जाएगा। और यहाँ से देखिए ये कितना आ जाएगा, माइनस का छः इधर हो जाएगा, तो वाई की वैल्यू हमारी कितनी निकलेगी, आठ निकलेगी। तो यहाँ से देखिए एक्स की वैल्यू हमारी निकली छः और वाई की वैल्यू कितनी निकली, आठ निकली। तो छः और आठ जो है हमारा आंसर आना चाहिए, इसका आंसर आ जाएगा डी ऑप्शन। तो ऐसे करना था इस क्वेश्चन को। चलिए ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये वाला क्वेश्चन है, इसमें क्या बोला गया है कि निम्न में समीकरणों में से मूल मूल का योग तीन होना चाहिए। अब मूल का योग जो है वो quadratic equation में आपको पता हो कि मूलों का वो योग और गुणनफल क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी अपॉन ए होता है, ये होता है योग, और अल्फा इंटू बीटा ये होता है सी अपॉन ए, ये गुणनफल होता है। तो ये वाली हमें कंडीशन फुलफिल करानी है। तो तो अब हम इसको देखने वाले हैं क्योंकि हमें जो है योग जो है वो तीन आना चाहिए। तो देखिए alpha plus beta equal to minus b upon a. तो यहाँ से देखिए पहली हम देखते हैं तो ये माइनस यहाँ पर बी की वैल्यू कितनी दी हुई है, थ्री दी हुई है, तो माइनस थ्री अपॉन ए की वैल्यू टू दी हुई है, तो ये तो गलत हो गया क्योंकि हमें जो है वो योग तीन चाहिए, क्वेश्चन में हमें तीन मांगा गया है, तो ये हमारा पहला ऑप्शन जो है वो गलत हो जाएगा। इसी तरीके से दूसरा देखते हैं, दूसरे देखिए माइनस बी यानी टू दिया हुआ है तो माइनस का टू अपॉन ए का वन, तो यहाँ पर दो आ रहा है तो ये भी गलत हो जाएगा। इसी तरीके से हम तीसरा देखेंगे तो alpha plus beta minus minus six upon two, तो ये कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। बस अल्फ़ा प्लस बीटा का योग जो है वो हमें थ्री मिल रहा है जो कि मूलों का योग है, तो बस यही हमारा आंसर आ जाएगा थर्ड ऑप्शन। चलिए ये वाला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या बोला गया है कि मूलों का योग जो है वो चार होना चाहिए। तो बस हमने जो पिछला क्वेश्चन किया था उसी तरीके से हमें ये भी करना है। किस समीकरण का एक मूल चार होगा। अच्छा, एक मूल पूछा गया है, योग नहीं पूछा गया, एक मूल पूछा गया है कि चार होना चाहिए। तो आपको पता हो कि quadratic equation के मूल किस तरीके से निकालते हैं, तो बस हमें एक मूल चार मिल जाए उसका वही हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए पहला इक्वेशन देखते हैं, तो पहला equation x square minus four x plus five equal to zero दिया हुआ है। अब इसको हम किस तरीके से तोड़ें कि हमारा जो है वो गुणनफल बात की जाए तो गुणनफल करें तो पाँच आए और इसको योग करें तो चार आना चाहिए बीच में। तो देखिए यहाँ पर पाँच और चार, पाँच और एक कर लेता हूँ मैं और पाँच को माइनस कर लेता हूँ, तो मुझे इसको भी जो है वो यहाँ पर माइनस करना पड़ेगा, ठीक है, तभी जो है इसका गुणनफल जो है वो फाइव आएगा, है ना। और अगर इसको माइनस करता हूँ तो माइनस पाँच में से माइनस एक जाएगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो फोर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ से इसमें तो पाँच आ रहा है, इसमें एक आ रहा है, जबकि हमें चार चाहिए, तो पहला ऑप्शन जो है वो गलत हो जाएगा हमारा, ठीक है। इसी तरीके से दूसरा देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर बारह है, तो बारह को हम किस तरीके से तोड़ें कि जो है बीच में तीन आ जाए योग और मल्टीप्लाई करें तो बारह आना चाहिए माइनस का, तो चार कॉमा तीन, और इसकी वैल्यू कैसी होनी चाहिए, तो चार तीन बारह हो रहा है, पर इसको अपन यहाँ पर घटाएंगे तो तीन आना चाहिए, तो ये भी गलत हो जाएगा हमारा। तो अगर मैं छः गुणा दो करता हूँ तो चार आ रहा है, तो ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि हमें यहाँ पर मूल तीन चाहिए। अब इस देखिए थर्ड ऑप्शन देखते हैं, बारह दिया हुआ है तो तीन कॉमा चार करता हूँ क्योंकि हमें बीच में एक चाहिए, तो माइनस का जो है वो चार हो जाएगा और प्लस का जो है वो तीन हो जाएगा, क्योंकि मल्टीप्लाई करने पर हमें वायरस माइनस का बारह मिलना चाहिए जो कि यहाँ पे दिया हुआ है, और इसको हम जो है वो जोड़ते हैं तो माइनस का वन मिलना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए माइनस का चार है और प्लस का थ्री है, तो कितना बचेगा, माइनस का वन मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए हमें एक रूट मिल गया, हमें चार मिल गया, मिल गया कि नहीं मिलेगा? आप ऐसे भी तोड़ सकते हो, x square minus four x plus three x minus twelve equal to zero. तो देखिए यहाँ से एक्स कॉमन लिया, एक्स माइनस फोर और यहाँ से प्लस थ्री लिया तो एक्स प्लस फोर, अच्छा माइनस आएगा यहाँ पर, ये माइनस है तो minus four equal to zero. तो यहाँ से ये ले लेंगे minus four equal to zero हो जाएगा और एक हो जाएगा minus x plus three equal to zero. तो यहाँ से देखिए एक्स इक्वल टू कितना आ गया हमारा, चार आ गया और यहाँ से x equal to minus three आ गया। तो एक रूट हमारा कितना आ गया, चार आ गया। तो बस यही हमारा आंसर आ जाएगा थर्ड ऑप्शन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये वाला क्वेश्चन है, इसमें हमें क्या बोला गया है कि दो घाती समीकरण नहीं है। इसमें से कौन सा ऐसा है दो घाती समीकरण नहीं है। अब बहुत ही आसान पहचानना, देखिए दो घाती समीकरण नहीं है पूछा गया है तो ये द्विघाती समीकरण है, क्योंकि देखिए द्विघाती समीकरण होता है a x square plus b x plus c equal to zero, इस फॉर्म में होना चाहिए, यानी एक्स की स्क्वायर होना चाहिए, एक्स की पावर। अब इसमें भी है, इसमें भी है, यही एक ऑप्शन ऐसा है जिसमें जो है वो नहीं होगा। अब कैसे नहीं होगा, देखिए यहाँ से जब इसमें मल्टीप्लाई होगा तो ये माइनस का हो जाएगा, ये घात नहीं है, ये माइनस है, तो ये कट जाएंगे, तो इसीलिए जो है ये वाला जो है वो आंसर हो जाएगा हमारा। तो ये जो है वो द्विघाती समीकरण नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें बोला है द्विघाती समीकरण है। अब इसमें पूछ लिया गया कि कौन सा जैसा समीकरण दिया हुआ है जिसका द्विघाती समीकरण है। तो देखिए बहुत आसान है पहचानना। अब आप इसको देखोगे पहले को, तो यहाँ पर तो आपको दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर आपको देखोगे तो इसमें जो है वो कट जाएगा। कैसे कटेगा, देखिए इसको जो है वो फोर माइनस एक्स स्क्वायर को जब आप खोलोगे तो सोलह plus x square minus eight x बनेगा। अब ये और ये कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा एक्स स्क्वायर, तो एक्स के पावर वन आएगी, तो जो कि द्विघाती समीकरण नहीं है, तो ये वाला हमारा गलत हो जाएगा। ये वाला जो पिछले में हमने देखा था इसका मल्टीप्लाई होगा तो ये भी गलत हो जाएगा। अब इसे आप देखोगे यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर दिया हुआ है, जो कि यहाँ पर के की वैल्यू हमें दी हुई है वन, माइनस वन दी हुई है। अगर मैं यहाँ पर के की वैल्यू माइनस वन रखता हूँ तो के प्लस वन दिया हुआ है, यहाँ पर माइनस वन रखूँगा तो प्लस वन ये दिया हुआ है तो जीरो हो जाएगा। तो ये वाली वैल्यू तो हमारी जीरो हो गई, बचा क्या एक्स का टर्म, तो ये भी द्विघाती समीकरण नहीं है, तो बचा कौन सा लास्ट वाला, तो ये हमारा हो जाएगा। अब ये देखिए two x square minus x square plus equal to three x square plus five. अब यहाँ से देखिए एक्स स्क्वायर ये दिया हुआ है और बराबर three x square plus five. तो अब इसको ले लो चाहे या इसको ले लो, तो यहाँ से एक्स की पावर तो जो है स्क्वायर ही रहेगी ना, तो ये हमारा सही हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखिए ये वाला क्वेश्चन है, इसमें क्या बोला गया है कि के एक्स स्क्वायर एक समीकरण है कि x square plus k x minus ten equal to four, इसका एक मूल्य दो दिया हुआ है, तो के का मान निकालना है।
तो x square plus k x minus ten equal to four दिया हुआ है और हमें के इक्वल टू दिया हुआ है यहाँ पर, सॉरी के की वैल्यू निकालनी है जिसका हमें एक वैल्यू जो मूल है वो दो दिया हुआ है। तो अब हम क्या करने वाले हैं, जो मूल दिया हुआ है इसको हम x की जगह रखेंगे तो हमें k की वैल्यू पता पड़ जाएगी। तो इसकी जगह एक्स स्क्वायर हो जाएगा यानी चार ये हो जाएगा प्लस टू के हो जाएगा minus ten equal to four. तो यहाँ से देखिए ये कितना हो जाएगा, ये माइनस का दस है और ये प्लस का फोर है तो ये हो जाएगा माइनस का सिक्स, और माइनस का सिक्स है तो इधर जाएगा तो प्लस का सिक्स हो जाएगा, तो four plus six equal to ये हो जाएगा टेन। इधर टू के है तो टू के इक्वल टू टेन, तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाँच आ जाएगी। तो बस यही हमारा आंसर आ जाएगा थर्ड ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखिए, ये वाला क्वेश्चन है, इसमें क्या बोला गया है कि डिस्क्रिमिनेटिंग ऑफ इक्वेशन, यानी इसके विविधीकरण की गणना कीजिए। तो मैंने आपको बताया था कि इसकी जो विविधीकरण आपसे पूछा जाता है तो डी इक्वल टू होता है b square minus four a c, तो इसकी वैल्यू जो निकलेगी वही हमारा आंसर होगा। तो ये आप याद रखिए, अगर आपसे जो है डिस्क्रिमिनेट जो है वो नेट ऑफ इक्वेशन मांगा जाता है तो आपको b square minus four s की वैल्यू निकालना है, वही हमारा जो है वो आंसर होगा। तो देखिए अब ए की वैल्यू यहाँ पर फोर्टी एट दी हुई है, बी की वैल्यू माइनस तेरह है, सी की वैल्यू जो है माइनस वन है। अब इसको मैं सीधा सीधा फॉर्मूले में रख दूंगा, अड़तालीस तेरह माइनस का तेरह और माइनस का एक, तो d equal to b square यानी कितना हो जाएगा यहाँ पर, बी स्क्वायर यानी माइनस का तेरह है, इसका स्क्वायर हो जाएगा माइनस फोर, ए की वैल्यू अड़तालीस दी हुई है और सी माइनस वन दिया हुआ है तो माइनस वन, तो इसके देखिए वन सिक्सटी नाइन तो ये हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा इधर से, और यहाँ से चार का मल्टीप्लाई इसमें करूँगा तो चार आठ बत्तीस, वहाँ से लगा तीन, चार चौको सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस, उन्नीस, तो वन सिक्सटी नाइन और वन नाइन्टी टू, तो ये कितना होता है यहाँ पर ग्यारह नौ पंद्रह सोलह और थ्री, तो ये हो जाएगा हमारा थ्री सिक्स वन, यानी इसका आंसर आ जाएगा हमारा बी ऑप्शन। तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन करना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए वह समीकरण जिसके मूल समीकरण के व्युत्क्रम होंगे, ठीक है, अब व्युत्क्रम होंगे। अब आप समझिए कि आप इसके मूल निकाल लीजिए और इसके मूल निकाल के नहीं, अब इनमें से आप मूल निकालोगे उसके जो है वो इसके व्युत्क्रम होना चाहिए, बस सीधा सीधा ये कहा गया है। तो देखिए nine x square minus six x plus one equal to zero दिया। अब इसके आप निकाल दो, देखिए इसके कितना हो जाएंगे, पहली बात तो ये प्लस में आएंगे क्योंकि यहाँ पर माइनस प्लस दिया हुआ है तो रूट जो आएंगे वो प्लस में ही आना है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए अब इसमें जो है वो तीन इधर है तो हमें छः लाना है, तो एक और नौ का मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री आएगा, तो यहाँ पर मैं थ्री कॉमा थ्री कर सकता हूँ, लेकिन ये जो है वो नाइन से डिवाइड होंगे, क्योंकि यहाँ पर ए की जो वैल्यू है वो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो है वो नौ है। तो यहाँ से वन बाई थ्री और वन बाई थ्री आएंगे। तो अब इसके रूट तो one by three one by three आ गए। अब हमें इसके व्युत्क्रम चाहिए, यानी तीन और तीन चाहिए, ठीक है, इसके। अब आप ये वाली जो वैल्यू है इसमें से इक्वेशन में से देख लो किसके रूट निकल रहे हैं, तीन कॉमा तीन, बस वही हमारा आंसर होगा, क्योंकि हमें जो है वो इसके मूल पूछे गए हैं कि इसके व्युत्क्रम होना चाहिए। पहला इक्वेशन देखिए, पहले इक्वेशन में आएंगे क्योंकि तीन कॉमा तीन तो हमें इसके निकले थे। अब देखिए यहाँ पर देखिए, पहली बात तो प्लस प्लस दिया हुआ है, तो यहाँ पर इसके मूल जो है वो माइनस में आने वाले हैं, तो ये तो हमारा गलत हो जाएगा। कुछ चीज़ें हैं जो आपको पता होना चाहिए, डायरेक्ट चीज़ें हैं, आप इनके मूल निकालोगे तो माइनस में आएंगे। अब इसको देखो, यहाँ पर माइनस दिया हुआ है, यहाँ पर प्लस दिया हुआ है, इसके मूल जो है वो प्लस में आएंगे, लेकिन क्या तीन तीन आएंगे? नहीं आना। देखो छः दिया हुआ है और यहाँ पर एक दिया हुआ है, बीच में नौ दिया हुआ है, तो इसको आप छः को किस तरीके से तोड़ो कि उसका जो गोड़ या घटाना करके नहीं, नौ आना चाहिए, और मल्टीप्लाई करोगे तो छः आना चाहिए। तो आ सकते हैं क्या? नहीं आ सकते। आप खुद सॉल्व करके देख लेना, या फिर आप ए वाला फॉर्मूला लेना कि plus minus minus B plus minus under root B square minus four A C upon two A. तो एक बार प्लस वैल्यू लेके लेना, एक बार माइनस वैल्यू लेके लेना, तो इसके रूट जो है वो नहीं आने वाले। इसी तरीके से अब इसको देखते हैं। अब देखिए तीन कॉमा तीन हम नौ को तोड़ सकते हैं, तोड़ सकते हैं, और यहाँ पर जो है वो माइनस प्लस है, यानी x square minus six x plus nine equal to zero है। तो यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर प्लस है, तो इसके रूट हमेशा जो है वो प्लस में आ जाएंगे, जो कि कितने आ जाएंगे, नौ इधर दिया हुआ है तो नौ को तोड़ोगे तो उनका योग सिक्स आना चाहिए और उनका मल्टीपल कितना आना चाहिए, नौ। तो यहाँ पर जो है वो देखिए मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्स आ रहा है, सॉरी योग करोगे तो सिक्स आ रहा है और मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाला जो है हमारा आंसर हो जाएगा। अब आप सोच रहे होगे कि ये माइनस माइनस प्लस प्लस है, यहाँ से जो है वो माइनस में आएंगे, तो आप देखो करके बता देता हूँ मैं पूरा आपको एक बार। आगे अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो हम जो है वो सीधा डायरेक्ट लिखने वाले हैं। तो x plus nine equal to zero. अब देखिए x square minus three x minus three x plus nine equal to zero कर सकता हूँ। यहाँ से एक्स कॉमन लूँगा तो एक्स माइनस थ्री, यहाँ से थ्री कॉमन लूँगा तो एक्स माइनस थ्री हो जाएगा। अब देखिए माइनस थ्री इधर है, माइनस थ्री ये आ जाएगा कॉमन, तो x minus three comma x minus three. तो यहाँ से देखिए एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से तीन आ जाएगी और इसको जीरो कर देंगे तो एक्स की वैल्यू यहाँ से भी तीन आ जाएगी। तो ऐसे करके जो है वो इसके रूप जो है वो तीन कॉमा तीन निकले थे। अब इसके तीन कॉमा तीन निकले हैं और इसके कितने निकले, one upon three comma one upon three. तो ये इसका व्युत्क्रम है कि नहीं है, तो बस यही पूछा गया था मैं, तो यही इस क्वेश्चन हो जाएगा सही। चलिए ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये वाला क्वेश्चन है, निम्न में से किस समीकरण में कोई वास्तविक मूल नहीं है।
देखिए वास्तविक मूल कहा गया है, वास्तविक मूल नहीं है। अब मैंने बताया था आपको कि कोई वास्तविक मूल नहीं होते हैं तो इसकी कंडीशन क्या होती है, उसकी कंडीशन होती है B square minus four C और इसकी वैल्यू जो है वो जीरो से कम होनी चाहिए, ठीक है। तो वही हमारा जो है वो आंसर हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए आप सॉल्व कर लो इसे, पहला इक्वेशन लेते हैं तो बी स्क्वायर यानी ये सोलह हो जाएगा। अब मैं फटाफट करने वाला हूँ यहाँ से फोर इंटू ए की वैल्यू यहाँ पर वन हो जाएगी और थ्री रूट टू हो जाएगा और ये जीरो से छोटा होना चाहिए। तो यहाँ से देखिए सोलह माइनस बारह ये है और इधर ये कितना हो जाएगा हमारा रूट टू, यानी वन पॉइंट फोर आ जाएगा। तो अब आप देखिए सोलह माइनस बारह इंटू ये रूट टू है तो रूट टू का वन पॉइंट फोर के कुछ करीबन जो है वो वैल्यू होती है। अब इसको बारह का मल्टीप्लाई करोगे आप, बारह चौक अड़तालीस होता है, ठीक है, और यहाँ पर ये दशमलव आएगा तो बारह, तो यहाँ से आप देखिए तो बारह, तो यहाँ से माइनस का आ जाएगा, ठीक है, तो माइनस का आ रहा है यहाँ से, तो इसका हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि ये बारह आ रहा था, ये यहाँ पर ये सोलह आ रहा था और ये ये वाली जो वैल्यू निकली थी वो हमारी सोलह से ज़्यादा निकली थी, क्योंकि वन पॉइंट टू था, ये बारह था, तो बारह वन पॉइंट फोर थी, तो बारह चौक अड़तालीस और बारह और चार सोलह, यानी ये बड़ी हुई है और हमारी जो वैल्यू निकली थी वो जीरो से क्या होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए। तो यहाँ से हमारा सोलह सोलह माइनस सोलह दशमलव आठ मान के चल रहे हैं, तो जाहिर सी बात है ये जीरो से क्या है, छोटी है, माइनस में वैल्यू आएगी, तो बस यही हमारा आंसर आ जाएगा। मतलब ये कंडीशन आपको याद रखनी है। देखिए तीन कंडीशन आपको याद रखनी है कि B square minus four A C equal to zero है तो वास्तविक मूल होंगे, ठीक है। B square minus four A C है तो ये क्या हो जाएगा, जीरो से बड़ा है, तो इसमें जो है वो हमारी कंडीशन क्या थी, देखिए ये वाली थी, ये वाली, ओके, तो ये वाली आपको याद रखना है। जब भी आपको जीरो से जो बड़ी वैल्यू आए, जीरो से अगर बड़ी वैल्यू आ रही है तो वो हमारा क्या होगा, जो टू डिस्टिंक्ट रियल रूट रहेंगे। और अगर आपसे माइनस में वैल्यू आ जाए तो जीरो से छोटी वैल्यू आए तो उसके जो है वो कोई भी वास्तविक मूल नहीं होंगे। तो वही हमारे बोला गया था कि इसके वास्तविक मूल नहीं है, तो हमारी जो है वो जीरो बड़ी थी, इससे छोटी वैल्यू आई थी, तो इसीलिए हमारा आंसर आ जाएगा। बाकी आप और ऑप्शन चेक कर सकते हो, ठीक है, इसी से आपको चेक करना है। तो B square minus four A C बराबर जीरो होगा तो रियल रूट रहेंगे। अब और यहाँ से अब बात करें, अगर ये जीरो से जीरो बड़ा है तो कोई भी मूल जो है वो वास्तविक नहीं होगा, और B square minus four A C बड़ा है जीरो से तो वास्तविक मूल रहेंगे, ठीक है, दो टू। तो ये कंडीशन आपको याद रखना है, ये वाली तीन वाली, ये वाली, देखिए ये वाली, ठीक है, ये तीन कंडीशन मैंने बताई थी, ये तो होता ही नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये वाली हम कर चुके हैं, ये वाला भी हम कर चुके हैं, ये वाला अभी हम कर चुके हैं, ये वाला भी कर लिया, ओके, ये वाला है। अब देखिए, अब इसमें है, इसमें क्या बोला गया है कि मूल बराबर होना चाहिए, मूल बराबर होना चाहिए, तो हमें के की वैल्यू निकालना है। तो मैंने क्या बोला था कि b square minus four A C equal to zero होना चाहिए, तो हमारे मूल बराबर होंगे। तो बस हम यहाँ पर सीधा सीधा वैल्यू रखेंगे। देखिए बी स्क्वायर यानी ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर हो जाएगा बी की, माइनस फोर ए की वैल्यू कितनी दी हुई है, चार दी हुई है, सी की वैल्यू कितनी दी हुई है, के दी हुई है, इक्वल टू किसके बराबर कर देंगे, जीरो के। अब यहाँ से देखिए पच्चीस के स्क्वायर माइनस का सी कितना हो जाएगा, चार चौको सोलह के इक्वल टू जीरो, तो ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर माइनस के सिक्सटीन के इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से मैं के कॉमन ले लूँगा, तो यहाँ से देखिए ट्वेंटी फाइव के माइनस सोलह इक्वल टू जीरो, तो एक तो हमारी ये आ जाएगी के इक्वल टू जीरो, इसको हटाएंगे यहाँ पे जीरो के बराबर करेंगे तो के इक्वल टू जीरो आ जाएगी। अब इसको जीरो करना है, यानी twenty five k minus sixteen equal to zero, तो के की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, सोलह इधर जाएगा तो सोलह और ये बटी में आ जाएगा पच्चीस। तो ये हमारी वैल्यू आ गई के इक्वल टू जीरो और दूसरी आ गई सोलह बटा पच्चीस। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा, एक जीरो है और एक सोलह बटा पच्चीस है। तो इस तरीके से ये वाले निकालना था के की वैल्यू। अब देखिए ये वाला है, तो अभी जस्ट मैंने ऊपर वाला ही कराया था। देखिए इसके हमें मूल निकालना है, तो इसको जीरो के बराबर कर दो, एक जीरो वैल्यू आएगी इसकी और एक कितनी आ जाएगी, थ्री आ जाएगी। तो इसको जीरो के बराबर कर देंगे, इसको जीरो के बराबर कर देंगे, इसमें थ्री आ जाएगी और इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी। ओके, तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, बहुत आसान से क्वेश्चन है। अब आपको I hope कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। तो इसे आप देखिए, अच्छे से क्वेश्चन को समझिए। एक से दो क्वेश्चन, दो से दो करीब दो करीबन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं quadratic equation पर और बहुत ही आसान से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आप इससे अच्छे से कीजिए इन क्वेश्चनों को। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और जो भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करना, जिसके माध्यम से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching the video, have a nice day.